हाय दोस्तों, T For channel में आपका स्वागत है। दोस्तों आज की इस वीडियो में आप सीखेंगे कि आप home screen layout lock लिख करके अगर आपके mobile फ़ोन में आ रहा है, जैसे कि आप किसी भी एप्लीकेशन को आप इन अनइंस्टॉल करने की कोशिश करते होंगे या फिर एप्लीकेशन को एक जगह से दूसरी जगह ले आने की कोशिश कर रहे होंगे, तो यहाँ पे आपको लिख करके आ रहा होगा नीचे कि home screen layout is locked, जैसा कि आप नीचे देख रहे हैं। तो ये क्यों आती है प्रॉब्लम, इसका सॉल्यूशन आप कैसे निकाल सकते हैं, आज की वीडियो में सीखेंगे। तो जैसे कि क्या होता है, आप कई बार बच्चे को अपने हाथ में mobile को यूज़ करने के लिए देते हैं, यानी कि वो जो कार्टून वगैरह देखते हैं और आपका जो पूरा mobile का जो सेटिंग रहता है वो पूरा गड़बड़ कर देते हैं, यानी कि एप्लीकेशन को एक जगह से दूसरी जगह इधर से उधर करके रख देते हैं और सेटिंग में गड़बड़ हो गया है और आपको लिख करके आ रहा है। जब भी आप एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल करने की कोशिश कर रहे होंगे या फिर एक जगह से दूसरी जगह ले जाने की कोशिश कर रहे होंगे, तो यहाँ पे जो है ना ये लिख करके आ रहा है नीचे home screen layout is locked. तो इसको लॉक्ड को हम हटा कैसे सकते हैं, इसको अनलॉक कैसे करना है। तो उसको अनलॉक करने के लिए आपको क्या करना है, अपने mobile फ़ोन की सेटिंग्स ओपन करना है। तो अपने mobile फ़ोन में सेटिंग्स खोज लें। तो चलिए हम इसको ओपन कर लेते हैं। ये रहा मेरा mobile फ़ोन का सेटिंग्स, इसको हम ओपन करेंगे। तो जैसे अपना mobile फ़ोन का सेटिंग्स को ओपन करेंगे, आपके सामने इस तरीके से पेज खुलता है। अब यहाँ पे home screen layout lock हो चुका है, उसको अनलॉक करना है तो आपको नीचे जाना है। ये एक फंडा है होम स्क्रीन का। तो यहाँ पे क्या करना है, आपको ध्यान दीजिएगा, यहाँ पे देख लीजिएगा ध्यान से, नीचे की तरफ आपको होम स्क्रीन का ऑप्शन आपको दिखना चाहिए। ये देखिए होम स्क्रीन का ऑप्शन यहाँ पे दिख रहा है, इसमें आपको क्लिक करना है होम स्क्रीन में। जैसे आप होम स्क्रीन में क्लिक करेंगे, अब आपके सामने इस तरीके से पेज खुल के आता है। अब यहाँ पे क्या करना है, नीचे आप देख सकते हैं, यहाँ पे ध्यान से देखिएगा, यहाँ पे सबसे लास्ट में है, या ये देखिए लॉक home screen layout. तो ये जो है ना ये इनेबल है, ये चालू है, इसको आपको बंद करना है और बंद करने के बाद आपको बाहर आना है। और अब आप जो भी एप्लीकेशन को आप अनइंस्टॉल या फिर कुछ भी करना चाहते हैं, तो चलिए हम करके दिखाते हैं। ये वाला एप्लीकेशन, इसको हम यहाँ से किधर भी आप इसको सेट कर सकते हैं, यहाँ से किधर भी ले जा सकते हैं। और यही अगर आप लॉक रहेगा तो ये प्रॉब्लम होती है। तो दोस्तों मुझे उम्मीद है आप सीख चुके हैं कि home screen layout को कैसे हटा सकते हैं। दोस्तों वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कीजिए।